अलो दोस्तों आप वोका स्वाकत है हमारी YouTube चैनल Knowledge Area में आज का हमारी टॉपिक है वास और वेर का प्रयोक कैसे करते हैं ठीक हैं वास और वेर को पहले क्या कहते हैं हिंदी में उसे समझ लेते पहले वास और वेर का अर्थ होता है था या थी इवन थे या थी वास को था और वेर को थी ठीक है वास का अर्थ होता है था और वेर का अर्थ होता है थी ठीक है पास्टेंस में वास वेर का बहुत चाता यूज होता है तो इसका प्रयोक करना भी जानना बहुत ज़रुए है तो आज वीडियो में हम लोग VAS और WHERE का प्रयोग के बारे में आप लोगों को बताएंगे तो पहले हम लोग देखते हैं VAS के प्रयोग के बारे में तो VAS का प्रयोग किन के साथ किया जाता है VAS का प्रयोग He, She, It, This Name, That ठीक है, वास का प्रयोग किन के साथ क्या जाता है? दोहरा-रहों में, वास का प्रयोग He, She, It, This, Name and That इनही को, मतलब He, She, It और That, इन सब को ही third person कहा जाता है और singular number में ही name या करता कहाता है ठीक है, तो वास का प्रयोग He, She, It, This, Name, That इनी को third person और singular number कहते हैं की संग्या या करता के साथ किया जाता है एक बर और दोहरा देता हूँ आपके लिए अच्छे से वास का प्रयोग he, she, it, this, that, name एवं third person singular number की संग्या के साथ किया जाता है ठीक है थर्ड person हो गया he, she, it, this, that और singular number का करता हो गया name राम है मोहने जो भी हो सकता है ठीक है तो इनके साथ वास का प्रयोग किया जाता है तो example देख लेते हैं हम example है हम लोगों का example है हम लोगों का पहला I was glad I was glad मैं खुश था ठीक है I was glad I के साथ वास का प्रयोग ठीक है I was glad ठीक है कि I मतलब singular number singular number मतलब I, मैं करता, I करता है से लिए singular number के साथ singular number की सही है मतलब करता के साथ I तो I was glad ठीक है वास का प्रयोग धर पर्सन और सिंग्रलर नमबर की संग्या के साथ पतला करता के साथ के रहते तो I यहाँ पर करता है तो उनके साथ वास का प्रयोग ठीक है I was glad तूसरा है He was happy ठीक है He was happy तूसरा एक्जामपल हो गया है He was happy वा खुश था या वा प्रसन न था ठीक है इसका short form मैं बताता हूँ किनके किनके साथ किनके किनके साथ वास का use किया जाता है तो use of was वास का use He, she, it ठीक है He, she, it, this, that, name ठीक है और अगर name नहीं होगा तो I होता है ठीक है तो use of was वास का use He, she, it, this, that, name और अगर name नहीं है तो करता के स्थान पर I होता है ठीक है तो नेम नहीं होता है तो करता के स्थान पर I होता है तो इनके साथ वास का use किया जाता है ठीक है इसी प्रकार अगे बढ़ते हैं दूसरा वेर का प्रयोग में ठीक है वेर का प्रयोग या वार का प्रयोग जो अपने भास में जो लोग बोलते हैं उनकी हिसाब से तो वेर का प्रयोग में देखते हैं वेर का प्रयोग वी, यू, दे ठीक है वेर का प्रयोग वी, यू, दे प्लूरल नंबर मतलब की बहु अचन करता जैसे boys हो सकता है, girls हो सकता है, children हो सकता है, horse हो सकता है, मतलब बहुत सारे होते हैं, बहु अचन करता है, उनके साथ वेर का प्रयोग किया जाता है, एक बरौद हो रहा देता हूँ, वेर का प्रयोग, वी, यू, दे, ठीक है, वेर का प्रयोग we, you, they प्लूरल नंबर बहु अचन करताओं के साथ किया जाता है ठीक है एक्जामपल देख लेते हैं we were rich ठीक है we were rich हम लोग धनी थे we were rich हम लोग धनी थे ठीक है और दूसरे एक्जामपल देख लेते हैं we were ill तुम बिमार थे you were ill तुम बिमार थे ठीक है दूसरे एक्जामपल इसका short form में देख लेते हैं कि इनके साथ where का use किया जाता है use of where तो where का use we, you, they where का use we, you, they तथा बहु अचन करता बहु अचन करता क्या होता है जैसे जैसे girls हो गया दूसरा हो जाता है children हो गया इन सब के साथ where का use किया जाता है ठीक है we, you, they प्लस बहु अचन कलता girls, boys ठीक है horses और बहुत सारे होते है books होता है इन सब के साथ where का use किया जाता है ठीक है उमिद करता हूँ आप लोगों को was और where का प्रयोक्स समझ में आ गया होगा इसी प्रकार नॉलेजफूल वीडियो के लिए हमारे यूटूब चैनल नॉलेज़ अरिया को सस्क्राइब कीजे और इस वीडियो को लाइक कीजे शेर कीजे ठीक है ठैंक यू